हाजी दोस्तों, very good evening और कैसे हैं आप तो बहुत अच्छा कल का हमारा राम लला का प्रान पतिष्ठा वाला कारेगरम हुआ सब कुछ बहुत अच्छे से हो गया और अब फुल्बूर आने वाला है आज कुछ टॉपिक नहीं है मेरे पास बढ़ हाँ, दिल में बहुत कुछ दिल से अंदर से निकल रहा है जो मैं आज आपरों से रिलीज करना चाहती हूँ माल लीजे कि बहुत कुछ आज मुझे आपसे बात करने का मन है ठेक है दोस्तों सबसे बहले तो मैं कहना चाहूँगी कि आप में से बहुत से लोग है जिनको मुझे मेरा वार्षट में मिल जाता है आप इस वगत अपनी जर्नी के अलग-लग स्टेजेस पे हो अलग-लग एमोशन्स हैं आपके जो आपके थौट आता है आप इदम से अपना फ्रस्टेशन अपना पैनिक मेरे डियम ने आज मुझे ब्लॉग क्यों कर दिया माम, प्रीज बताईए माम, टाइप सॉफ्ट इंफ्लेम्स क्या होता है प्रीज बताईए माम, ये यूट्यूब में कहां कालिका का जो कवच है, वो कहां मिलेगा इस सारे सवाल आपके आपको क्या लगता है कि क्या मैं एक एक आप लोग के सारे सवाल कर जवाब दे सकती हूँ बहुत मेरा हेक्टिक शुडूल रहता है बहुत बिजी रहती हूँ रस्पेक्ट माइ टाइम और एनरजी मैं इस सब आंसर अपने वाट्सअप पे नहीं करती हूँ इसलिए ई-मेल पे और इस्टाप पे भी मेरी टीम आप लोग को रिस्पॉंस करती है ठीक है, और इसलिए मैं बिलकुल भी इसको गलत नहीं समझती आप लोग अपनी जर्नी की जिस भी एज में हो, इसलिए हम अपना Twin Flame School का आप बना रहे है जिससे कि वहाँ पर आपके मन में जो भी सवाल है जो भी थौट्स हैं आप वहाँ लिख सकते हो वहाँ हमाई जो भी कोचिस अविलेबल रहेंगे या तो वो आपको आपको आंसर करेंगे या मैं अविलेबल रहूँगी तो मैं आंसर करूँगी या आप लोग खुद भी आपस में दिसों को सपोर्ट कर सकते हो तो बहुत सारी बेनेफिट्स हमाई Twin Flame Apps के होने वाले हैं और यही सब चीजे सोच कर यह हमने स्कूल कोलने का प्लान किया है लेकिन फिर भी अभी इस वकत क्या आप लोग मैं से New Awakenings के एक ऐसा स्लॉट आया है जो लिटरली बहुत ज़ादा पेन से गुजर रहा है तो एक बार मैं फिर से इस जर्नी को Recap कर रही हूँ और यह जो मेरा वीडियो है यह सब को ही काम आने वाला है अच्छा है आप जानी कि किसी भी किसी भी स्टेज में हो समढ़नी कली बात है कि जिसके मैं 19 में भी एक बार किसी वीडियो में कहा था जो मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ कि हम जब जब हम incarnate होते हैं उसके बास से चो इन फ्लेज की लाइफ जब हमेशा बहुत स्ट्रॉगलिंग रहती है या तो इस फंक्शनल फैमिली होती है मलब आपके ऐसे कार्मिक्स आपकी लाइफ में आते हैं चाहे वो पैरिंस के रूप में हो चाहे आप के स्कूल में आप स्कूल का माहौल रहता है कि आप आप हर स्टेज में स्ट्रॉगल करते हो कार्मिक, कार्मिक सिच्वीशन्स कार्मिक आपके लाइफ में आते हैं बहुत ऑब्यूसिव आपकी घर में जगड़े हुए बहुत सारे जगड़े और हो रहा है sexual abuse हो रहा है या कुछ भी ऐसी गंदी वाली comic situations, कर्मा हम पूरी जिन्दी बेर करते ही रहते हैं life बहुत easy नहीं रहती है ठीक है और इसी तूफान में कहीं हमें अपने किसी उस खास की का एक इंतजार होता है unconsciously जिसके लिए हम बने हैं और हमें पता होता है intuitively पता होता है कि कोई there is someone हमारी शादी भी हो जाती है तब पता नहीं चलता है कि वो someone अभी तक भी नहीं आया है लेकि वो खोज कतम नहीं होती है आपकी शादी किसे से हो जाएगी बट फिर भी वो खोज कतम नहीं होगी क्योंकि शादी क्या है, यह तो समझना है कि शादी तो एक programming है, एक ritual है, लेकि वो इसका उस खोज से, उस यात्रा से कोई मतलब ही नहीं है, फोकस, मैं क्या कह रही हूँ, यह जर्णी के लिए पूर हुआ है, इस जर्णी के लिए पूर हुआ है, आपको यह यात्रा पे फोकस करना है, इस जर्नी पे, Twin Flame is another very important part of this journey for sure but आपका जो यह जन्म हुआ है यहाँ पर आपको समझना चाहिए कि आपको सबसे पहले अपनी journey को priority देना चाहिए बहुत से लोग लोजिकली सोच के parents घर पर बोल रहे हैं या आप Twin Flame बात नहीं कर रहा है तो 3D के logical reasons के कारण से शादी कर लेते हैं और उसके बाद भी वो जिन्दगी में सुकून भी नहीं होते हैं क्योंकि एक journey मिली आपको, एक blessings मिली, एक मौका मिला अपने आपको upgrade करने का अपनी abundance को manifest करने का, एक अपनी आप में awaken होने का आपको मौका मिला अपनी जिन्दगी को अलग नजरिये से देखने का अलग perspective से समझने का, आपको मौका मिला divine से align होने का और आपने घूम फिर के, क्योंकि Twin Frame बात नहीं कर रहा क्योंकि Twin Frame से शादी नहीं, आपने फिर से वही जिन्दगी चुन ली, शादी कर ली और लो उसके बाद भी आप खुश नहीं होते हो यह सच बता रही हूँ, मैं बस बहुत सारे cases आये हैं ऐसे कि शादी हो गई, अभी भी खुश नहीं है तो समझिए आप, इस जर्नी की वैल्यू के समझिए यह, इस जर्नी इस यूर प्रायोर्टी तो Twin Flame कोर है Twin Flame का रोल है, आपके अंदर के ब्लोकेजिस को सर्फेस पे लेके आना और आपको खुद से मिलवाना ठीक है, Twin Flame का रोल है, आपको आपी से मिलवाना आपके authentic self में लेके आना आपके purest self में लेके आना purest version मतलब कि आपका वो version जो God से align है, जो universe से align है जो आपका ही universe का version, universal version है universe अलग नहीं है, हम सब universe है हम सब universe के एक different, different जैसे एक कपड़े, क्लोध अलग अलग प्रकार के होते हैं कोई panch, frock, saadi, salvaak, उड़ता, यह अलग शेप्स है तो हम सब भी different versions है, types है पर हम सब ही universe है universe हमको experience कर रहा है तभी तो यह journey मेली, यह कहा जाता है कि आप separation consciousness से निकल के oneness की नजी में आईए हम सब interconnected है, हम सब one है जब आप, अगर आप अपने कार्मिक्स को अलग समझते हो कि वो separate है, वो अलग है तो आपने twin flame को separate समझोगे ही समझो कि कार्मिक बुरे है तो हमारा कर्मा उनके साथ था जो हम अपना accounts close कर रहे है और अपनी soul को आजाद कर रहे है, अपनी soul को मुक्त कर रहे है समझीए, जिस दिन करें भी है, वो universe सब में है हम सब एक ही है, किस से नफ़त करें जो नफ़त वाली बात है वो या तो हमारे अंदर के blockage है जो कि लोग हमको trigger करते है या फिर हमारा कर्मा उनके साथ है जो हमें चुकाना पड़ रहा है तो इस ही को करते है separation consciousness को dissolve कर करके oneness की energy में आना तो पहले twin flame को आप के साथ उसको अपने अंदर तभी feel कर पाऊगा जिब तक आप अपने ये separation consciousness को ही dissolve नहीं करोगे twin flame तो छोड़िए, आप सब को अप एक साही समझे, अपने एक साही समझे, एक ही समझे, वो सब universe है ठीक है तो आपका twin flame इस journey पर सिर्फ romance का निकली नहीं आया है या, romance क्योंकि वो आपका other half है, तो वो जो एक बहुत intense और strong feeling होती है, उसको हम 3D based 3D based अगर reality से कहें या 3D based programming से romance का पकी परिभाशा देते हैं ठीक है, लिक भी guide you कि हमको ऐसा क्यों होता है कि हम अपने twin flame से प्यार करते है romance करते है, क्योंकि हमको उस intense feeling का नाम यही पता है, कि कुछ romance जैसा ही होता है, ज़कि romance is just an illusion it's just a craving, एक आपके जो आपके जो unhealed parts है जो lack है आपके अंदर तो कहीं न कहीं वो neediness को हम उस happiness को उस lack को हम बहार romance के रूप पे खोज रहे है, romance is just a desire एक desire है एक 3D based desire है एक logical desire है, जो brain से created है, समझिए और यह क्यों brain से created है वेकोज यह कहीं न कहीं reflect करती है आपके अंदर उस unhealed part को जो कि unfulfilled है जो अपने आप में lack feel कर रहा है, unsatisfied है जो अपने आपको victim समझ रहा है जो अपने आपको खाली समझ रहा है, lonely समझ रहा है और उस part को fulfill करने के लिए हम external source से हम external source में हाथ पैर मारते हैं कि कोई आके हमारे उस unhealed part को पूरा कर दे जब कि बहार से कोई भी चीज वो पूरा नहीं कर सकती and that is the reason आपके twin flame आपके आपकी life में आता है, आपको ये ऐसास कराने के लिए कि आप खुद से मिलो right, आप come back to your own power come back to your own conscious, divine universal consciousness, ठीके कि आप अपने higher self को align हो, आप अपने lower जो आपके lower chakra से अगर आप operate कर रहे हो, तो उससे कहीं न कहीं ये जहरनी हो आपके twin flame help करता है कि आप अपने separation consciousness से उपर उठो आप अपने unfulfilled जो आपके ये जो जो ये पेन है sufferings है you know, इस सबसे उठके अपने आपको fulfilled अंदर से feel करो satisfied feel करो ठीके, sufficient consciousness से oneness की energy में आओ lower chakra से आप इस polarity से उठकर आप singularity में आओ lower chakra से ना बगा से operate ना करके heart chakra से operate करिए divine consciousness में आईए ये जर्णी है awakening की ये जर्णी है और इसी लिए twin flame आपको कही न कही help करता है triggers कर करके twin flame आपको ये ऐसास करता है कि जिस कस्तूरी को तुम बहार डोन रहा हो 90 पर सबसे पहले कस्तूरी term भी मैंने यूज़ किया था बहुत ये पॉपिलर हुआ था तो इस कस्तूरी को जो आप बहार डोन रहा हो वो अच्छली मैं आपी के अंदर है and this is the gist of this journey nothing is outside मेरी इस बात को underline कर लो आप जो जो रोर हो कि मुझे मेसेज करते हो उसने ब्लॉक कर दिया I am in pain उसने मुझे मेरी बात नहीं हो रही I am suffering यह आप नहीं सफर कर रहा है आपका logical mind सफर कर रहा है तो कि suffering body को होती है and you have to come out of this body, mind and आपको mind, body, soul का alignment करना है you are not this body, you are not this mind you are soul तो suffering body को हो रही है इसलिए कहते हैं mind, body, soul का alignment करिये यह emotions है यह emotions किसके है, soul की emotions नहीं होते है you are soul you are not this body, you are not this mind मतलब कि suffering किसको हो रही है mind को हो रही है emotions आपके mind के है suffering body को हो रही है तो मतलब कि अभी भी आप body consciousness और mind consciousness से operate कर रहे हो आप अभी soul consciousness में आई ही नहीं हो अभी आप heart chakra से operate ही नहीं कर रहे हो अब आप लोगो चक्रा से operate कर रहो इसलिए suffering हो रही है Divine Masculine तक तक नहीं आएगा जब तक कि आप ये Mind Consciousness से और Body Consciousness से operate करोगे Align with the Divine Consciousness Align with your Soul Consciousness और DM आपको यही रेलाइस कराता है कि आपको अपने आप No Happiness is Outside No One can make you happy कोई भी चीज बहार से External Source से मिनीच सकती Everything you can gather Your expectations, your desires, your needs Only you can gather from the Source Or the Universe Or the God Or the Light Or your Higher Self That's it Right? इस Codependency इस Emotional Codependency से उठिये जब तक आप ये चीज नहीं सीख जाएंगे कि मुझे अंदर के उस Unhealed Part को अपने अंदर के उस खाली पन को अपने इस के उस जजायर को Lack को, Victim Energy को उसको हमें अपने Source से Directly उस Energy को Fulfill करना है और वहां से भरके अपने आपको Fulfilled, Happiest Full of Peace Full of Joy feel करना है I am busy in my own I am busy in becoming the best version अप इतने busy हो जाओ अपने आप में ही Underline इतने busy हो जाओ अपने आप में ये Codependency क्या होती है ये आप भूल जाओगे मैं क्यों किसी पे Dependent रहू Mark my word मैं क्यों प्यार के लिए किसी पे Dependent रहू Answer मी और अगर नहीं है तो नीचे क्लेम करो कि मैं प्यार के लिए किसी पे Dependent रहने वाली नहीं हो क्लेम करो नीचे हर एक silent subscriber या active subscriber मैं क्लेम करो कि मैं प्यार के लिए किसी पे Dependent रहूंगी मेरे DM से मुझे प्यार है क्योंकि उ मेरा आत्मा का दूसरा हिस्सा है प्यार के लिए Dependent रहूंगी मैं अपने आप में Whole and Complete हूँ मैं अपने आप में Happy and Satisfied हूँ मैं अपने आप में मुझे DM से प्यार है बड़ प्यार मतलब यह नहीं कि मैं उस पे प्यार के Dependent रहूं कि वो Call करेगा, Message करेगा तभी मुझे खुशी मेरेगी मैं अपने उस Unhealed Part को Heal कर चुकी हूँ अलग्दर क्लेम करिए मैं अपने उस Unhealed Part को क्लेम कर चुकी हूँ I am not at all desiring और in the neediness और in the victim mindset ठीक है मैं उस energy को सीधे source से ले रही हूँ थर्ड पॉइंट क्लेम किजिए मैं उस energy को सीधे source से ले रही हूँ समझ रहे है You know one secret Universe is energy भौधान सुनिये Universe is energy और energy 100% surrender मांगती है जिसे कि एक नल एक tab में और जब पानी तब flow होता है जब उसमें बीच में कोई भी block कोई कचड़ा नहीं होता है Universe आपकी जिंदगी में तब flow होगा जब आके blockages का कचड़ा नहीं होगा Universe demands 100% surrender अपने इस दिमाग को side में रखके Universe को 100% surrender कर दो तुने मुझे journey दी है You know you have a best plan for me That's it And only focus on your blockages मुझे अपने उन्हा सारे unhealed parts को heal करके अपने ego mind को side में रखके अपने इस logical 3D mindset से उपर हटके mind gaming बहुत सी df बहुत mind gaming करती है जो mind game से operate करेगा जर्नी नहीं हो पाएगी बैस सीधे बोल रही हूँ क्योंकि आप जितना अपने mind को चलाओगे mind manipulative होगे आपका dm आपको वही mirror दिखाएगा तो इस जर्नी को पूरा करने के लिए सबसे बड़ा मात्र एक चीज है बहुत बहुत ही जादा सौम में होना है बहुत ही जादा सरल, साधरन, purest अगर आपने mind gaming करी जर्नी पूरी नहीं हो पाएगी क्योंकि ये energy नहीं bear करती है कोई भी mind manipulation ठीक है अपने logical mind को जो तक आप side में रखेंगे नहीं और mind gaming से उपर उठेंगे नहीं ये जर्नी की शुरुआत ही नहीं हो पाएगी और आप life में karmic situation toxic people को आप life में जहेलते रहेंगे bear करते रहेंगे ठीक है और literally आप matrix में lost हो जाएगे अगर आप मेरी इस बाप को ध्यान से नहीं समझेंगे आपको नहीं समझ में आ रहा है कि हमें क्यों pure होना है तो pure आप नहीं होएगे आप mind और logical mind से operate करते रहेंगे no alignment with the God no abundance, no happiness no peace, no fulfillment, no satisfaction और abundance आएगी भी तो वो कहीं न कहीं love, you know we will lose फि वो परमात्मा का आश वो लक्षमी नहीं होगी वो माया होगी ठीक है and you will be lost in the matrix and in the karmic situation, karmic people ठीक है तो इस journey में journey को बहुत ही you are very blessed कि आपको इस journey मिली है और इस एक बहुत ही प्याना सा line जो मैंने आज ही बनाई है आप लोगों के लिए created by my own और इस line को हर कोई लिखिये नीचे तो मुझे बहुत खुशी मिलेगी क्योंकि इस सिर्फ लिखना नहीं है आपको एक पकार से claim करना है जैसे जैसे ego जाएगा जैसे जैसे ego जाएगा universe आपके और करीब आएगा right यह सब लोगी line लिखेंगे और इसको याद रखेंगे मेरी इस बात को जैसे जैसे ego जाएगा वैसे वैसे universe और करीब आएगा क्योंकि इस वकत आप लोगी जो problem पे सामने आ रही है वो आपका ego ही आ रही है and ego is the biggest blockage in your journey in your union अपने थान रखिये love you all